और अब आपको एक बार फिर ले चलते हैं राजस्थान के जयपुर, जहां राजस्थान सिने महोत्सव कार्यक्रम का आयोजन हो रहा है। आपको सीधी तस्वीरें इस वक्त हम दिखा रहे हैं जयपुर से, जहां राजस्थानी फिल्मों के कई अभिनेता मौजूद हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि यहां पर विधायक गोपाल शर्मा भी मौजूद हैं। बता दें इसके साथ ही JAN TV के editor in chief S K Surana वहां पर स्पेशल गेस्ट के तौर पर पहुंचे हैं। सीधी तस्वीरें हम आपको इस वक्त जयपुर से दिखा रहे हैं, जहां पर राजस्थानी फिल्मों की स्क्रीनिंग की जाएगी चार दिनों तक और इस दौरान राजस्थानी फिल्मों को कई कैटेगरीज में अवार्ड दिए जाएंगे। आपको बता दें कि राजस्थानी फिल्मों को प्रोत्साहन देने के लिए और फिल्म कलाकारों को प्रोत्साहित करने के लिए इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इस दौरान सिविल लाइंस विधायक गोपाल शर्मा भी वहां मौजूद हैं। चार दिवसीय इस कार्यक्रम में टॉकिंग चौबीस नाम का राजस्थानी ओ टी टी प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया जाएगा। इसके साथ ही राजस्थान की फिल्मों को अवार्ड दिए जाएंगे। कई अलग अलग कैटेगरीज में फिल्मों को अवार्ड दिया जाएगा। बता दें एन के मित्तल और लखविंदर सिंह फिल्म्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा ये कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। वहीं चीफ पेट्रो और जज के तौर पर इकराम राजस्थानी, जो कि एक जाने माने कवि और साहित्यकार हैं, वो शिरकत करेंगे। इस वक्त हम आपको सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं राजस्थान के जयपुर से, जहां राजस्थान सिने महोत्सव का आगाज किया जा रहा है। आपको बता दें कि चार दिवसीय ये कार्यक्रम आयोजित होगा, जहां राजस्थानी फिल्मों की स्क्रीनिंग की जाएगी। इसके साथ ही राजस्थान की फिल्मों को अलग अलग अवार्ड्स भी दिए जाएंगे। कई कैटेगरीज में ये अवार्ड दिए जाएंगे। आपको बता दें कि एन के मित्तल और लखविंदर सिंह फिल्म्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा ये कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। सीधी तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं राजस्थान के जयपुर से। इस दौरान टॉकीज चौबीस नाम का राजस्थानी ओ टी टी प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया जाएगा। फिल्मों के अभिनेता शिरकत करेंगे। राज जांगिड़, नेहा श्री और पन्या सेपट जैसे कई बड़े फिल्म अभिनेता इस कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। राजस्थानी फिल्मों को प्रोत्साहित करने के लिए और राजस्थान के कलाकारों को प्रोत्साहन देने के लिए इस कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है, जहां पर JAN TV के editor in chief S K Surana ji special guest के तौर पर मौजूद हैं। चार दिवसीय इस कार्यक्रम में राजस्थानी फिल्मों को अवार्ड दिया जाएगा। इसके साथ ही अलग अलग कैटेगरीज में यह अवार्ड दिया जाएगा।
सिने महोत्सव का आगाज किया जा रहा है। राजस्थान सिने महोत्सव का उद्घाटन हुआ है, जो कि जयपुर में कार्यक्रम जारी है। ये कार्यक्रम चार दिवसीय होगा, जहां पर राजस्थानी फिल्मों की स्क्रीनिंग की जाएगी। राजस्थान के फिल्मों को बढ़ावा देने के लिए इस कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। आपको बता दें कि राजस्थानी सिने महोत्सव का आगाज हो रहा है।
गोपाल जी मेरे नाम राशि ही मिले थे, मैंने कहा निश्चित आऊंगा। यहाँ आकर के इकराम राजस्थानी जी के दर्शन हुए, मन बड़ा खुश हुआ। और राज जांगिड़ जी मेरे बहुत गहरे मित्र हैं, पारिवारिक हैं। और एक बार एक अवसर आया था जब मैं भारत सरकार में सूचना प्रसारण मंत्रालय का एडवाइजर था, तो मेरे मन में बहुत थी कि किसी तरह से राजस्थानी फिल्मों को आगे बढ़ाया जाए, लेकिन परेशानी ये हुई कि कोई ऐसा संपर्क में ही नहीं आ पाया जिनके पास में कोई प्लान हो, तो इसके कारण मन की मन में रह गई और मेरा मन वहां नहीं लगा तो मैं आ गया। अब आप ये निश्चित मानिए कि हम लोगों को मिल करके राजस्थानी फिल्मों को कम से कम उस स्तर पर लाना है जैसे स्तर के ऊपर साउथ की फिल्में हैं। हम भोजपुरी फिल्मों जैसी गंदगी नहीं चाहेंगे, लेकिन ये जरूर चाहेंगे कि हमारे जो कलाकार हैं, हमारे जो निर्माता हैं, हमारे जो निर्देशक हैं, वो सब आर्थिक दृष्टि से संपन्न हो। जब वो आर्थिक दृष्टि से संपन्न होंगे तो सारी चीज अपने आप हो जाएगी। और कभी भी राजस्थानी फिल्मों के लिए किसी से भी मिलने की जरूरत हो, कोई बात कहनी हो तो टाइम लेने की जरूरत नहीं है। मेरे को आप हमेशा अपने साथ समझिएगा, क्योंकि हम लोगों को तो आज भी याद है कि सुपात्र वीरनी ने किस तरह से कीर्तिमान कायम किया था। गणपत लाल जी डांगी याद हैं। तो आप सभी को मैं नमस्कार करता हूं। आपने बुला के इतना बड़ा सम्मान दिया है कि इसको भूल नहीं सकता। मुझे अपना साथी समझिए।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब, आपने।
जितने भी प्रोड्यूसर और जितने भी डायरेक्टर और जितनी भी टीम है, इतनी इतनी हौसला अफजाई की है, तो शायद आप जो चाहते हैं वो इस बार हम करके पूरा दिखाएंगे। क्योंकि ये बीड़ा एन के मित्तल साहब ने और मेरे प्रिय मित्र लखविंदर जी ने इसको उठाया है। लखविंदर जी आप भी आए एक बार। और ये इन्होंने शुरू में पहली बार ऐसी एक मुहिम छेड़ी है जिसमें वाकई ऐसा लगता है कि राजस्थान की फिल्मों को एक नया मोड़ ला के देंगे। और इसमें सिर्फ हम आप सब लोग आपको एक ही रिक्वेस्ट कर रहे हैं, कहीं भी किसी मोड़ पे हमें सरकार की तरफ से कोई भी जरूरत पड़े तो आप हमारे सबसे पहले नेतृत्व तो आप करेंगे। <laughs> सदस्य, thank you, thank you, thank you.
आप पधारे, हमारा हौसला बढ़ाया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आपने कीमती समय निकाल के आप यहाँ पधारे और आपने कहा कि राजस्थानी सिनेमा के लिए आप आगे बढ़ाने में पूरा सहयोग देंगे, तो डेफिनेटली हमारा हौसला बढ़ेगा।